Hey what's up guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक 5 वोल्ट और कह सकते हो कि 8 एम्पेयर्स पावर बैंक जो हमें प्रोवाइड करेगा। मतलब 8 एम्पेयर्स जैसे कि 4 और 4 एम्पेयर्स दो आउटपुट्स होंगे और हम उनको कलेक्टिवली यूज़ कर सकते हैं अपने किसी बड़ी डिवाइस को चलाने के लिए। स्पेशली ये प्रोजेक्ट हमारे एक क्लाइंट के लिए है जो कि अपने दो रास्पबेरी पाई मैक्सिमम कोर स्पीड पे चलाना चाहते हैं, जो ऑफ कोर्स रिक्वायर करता है ज़्यादा पावर। तो उसके लिए हमें 5 वोल्ट 4 एम्प्स पर आउटपुट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, आपके सामने देख सकते हो कि ये लिथियम आयन पैक है जो कि बहुत अच्छी कैपेसिटी रखता है। दरअसल हम इसका बनाएंगे एक थ्री एस पैक। जो सेल है वो है सैमसंग फोर्टी टी और एक सेल अराउंड कोई फोर थाउजेंड एम एच का है। तो थ्री एस पैक बना के हम उसे कह सकते हैं three S three P configuration रखेंगे। तो वो जो फोर थाउजेंड है, फोर थाउजेंड को मल्टीप्लाई करते हैं आप थ्री के साथ, so you will get the amount of M H. Like हमें मिलेंगे twelve thousand M H of capacity इस पैक के अंदर, जो कि इनफ है हमारे उन लोड्स को चलाने के लिए जिनको हम चलाना चाहते हैं for a longer period of time. Like हम उसे constant for four to five hours आराम से आराम से चला सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ की है स्पॉट वेल्डिंग जो कि बहुत क्लीन नहीं है। अब इसको मैं आपको समझा देता हूँ एक डायग्राम के थ्रू कि आपने कैसे करना है। आपके सामने एक डायग्राम आ रही है, आप किसी भी कॉन्फ़िगरेशन से बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैंने बनाई है वैसे ही बनाओ। यहाँ मैंने आपके सामने अभी चेक किए हैं इसके थ्री एस पैक बनाने के बाद मेन वोल्ट्स जो थ्री एस सेल के नॉमिनल वोल्ट होते हैं इलेवन पॉइंट वन वोल्ट, जो कि हर एक पैक पे आ रहे हैं। अब हम इन सबको पैरेलल जोड़ देंगे जो थ्री थ्री एस पैक्स हैं। तो ये याद रखना आपने इन सबको पैरेलल जोड़ना है और वो सही में बहुत ज़्यादा अब बड़ा मुश्किल काम होने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि कनेक्शंस भूल जाते हैं या इधर उधर हो जाते हैं। थोड़ी सी भी मिस्टेक कोई फायर थोड़ी सी भी मिस्टेक यहाँ फायर पकड़ सकती है। तो be careful with these cells, of course with lithium ion. तो हम यहाँ पे जल्दी से इसकी वायरिंग कर लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि ये पैक कैसा दिखता है। तो बहुत ही सारी वायरिंग के बाद और इसमें बीएमएस अटैच करने के बाद ये सिंपल 40 एम्प्स का बीएमएस है। कुछ मैसी सा सेटअप ज़रूर है, लेकिन अभी हम इस पर एक टेस्टिंग कर रहे हैं कि ये सब असेंबल करने से पहले हम इसे एक बार टेस्ट कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बीएमएस लगाया हुआ है, जैसे बीएमएस लगता है, और यहाँ पे एक एम्प मीटर और वोल्ट मीटर है, और यहाँ पे हमारा पीडी ट्रिगर बोर्ड है जो कि पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे काम करता है। हम 100 वॉट की चार्जिंग जो आपका चार्जर देख सकते हो। अब हम देखते हैं कि एक्चुअली में कितने वॉट की चार्जिंग होती है। तो जल्दी से हम चार्जर लगा लेते हैं और उसके बाद हम इसमें अपने पीडी चार्जर में अपनी टाइप सी केबल लगाते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि कितने वोल्ट्स पर इसे चार्ज करना है। टाइप सी सिंपल लगाने के बाद आपको डिस्प्ले आना शुरू हो जाएगा वोल्ट और एम्प्स का। तो अभी ये 9 वोल्ट्स पे है, हम इसे बढ़ा देते हैं और कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि 9 वोल्ट्स पे है तो चार्जिंग नहीं हो रही, होनी भी नहीं है इसकी चार्जिंग। तो इसे बढ़ाते हैं, 12 वोल्ट करते हैं तो थोड़ी सी चार्जिंग हो रही है, लाइक 0.37 एम्प्स पे, लेकिन कम है। हम इसे 15 वोल्ट पे करते हैं और ये अब चार्जिंग हो रहा है सही से 3.39 एम्प्स, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। वो भी कांस्टेंट, कोई लैग कोई फ्लक्चुएशन नहीं, बिल्कुल कांस्टेंट चार्जिंग कर रहा है। 12.3 वोल्ट्स भी इसे इन दे रहा है। ऑफ कोर्स अब हम चेक कर लेते हैं कि इसके वोल्टेजेस क्या हैं इस पैक के चार्जिंग और चार्जिंग से पहले, ताकि कंफर्मेशन हो जाए कि पैक कैसे चल रहा है हमारा। अभी आपको दिखाते हैं कि ये चार्ज हो रहा है। अब इसके वोल्ट हैं अराउंड 11 पॉइंट, आपके सामने आ रहे हैं कि 11.0 या आप 11 वोल्ट्स भी कह सकते। तो अब हम उतार लेते हैं अपनी टाइप सी और देखते हैं अब कितने वोल्ट्स हैं। तो अब आ रहे हैं अप्रॉक्स 9.7, 10.7, 10.97। तो ऑफ कोर्स चार्जिंग हो रही थी, इट्स मीन कि हमारे वोल्टेज ग्रेजुअली इंक्रीज़ हो रहे हैं और आई थिंक चार्जिंग तो इसकी बिल्कुल सही है, हमें और टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी मैं आपको दिखा दूं कि जो हम इस पर मॉड्यूल लगाने वाले हैं ये आ, ये एक USB tester USB module है जो कि हमें पीडी चार्जिंग सपोर्ट देता है और साथ ही साथ अमेजिंगली बहुत ही अच्छे 5 वोल्ट 4 एम्प्स की सप्लाई दे सकता है। मतलब इस मॉड्यूल का क्या कहना, मैं खुद हैरान हूँ कि इतनी अच्छी इसने परफॉर्मेंस दी है। ये एक 100 वाट का रजिस्टर लगा हुआ है जो आप देख सकते हो, शायद नज़र ना आ रहा हो, लेकिन ये 100 वाट का रजिस्टर है जिसको हम 5 वोल्ट देते हैं तो 5 एम्प्स और थोड़ी सी पावर लॉसेज निकाल के आप कह सकते हो 4 एम्प्स कंज्यूम करता है। तो 4 एम्प्स का ये लोड है जो कि अभी मैं चला रहा हूँ इस मॉड्यूल पे और बग़ैर किसी कोई हीट किए, इवन ये घंटा भी चलता रहता है तो नहीं हीट की इसने, तो ये इसकी कमाल की परफॉर्मेंस है। तो
तो अभी थोड़ा सा रात का टाइम हो चला है और मेरी जो लैब में बड़ी ठंड पड़ रही है तो ये पहनना ज़रूरी है। ऑल्दो हीटर पड़ा हुआ है नीचे, लेकिन फिर भी ठंड बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो अब हम
काफ़ी हद तक जो वीडियो है वो कंपाइल हो चुकी है, प्रोजेक्ट कंपाइल हो चुका है। जो अब मेन चीज़ रहती है वो रहती है असेंबली और फिटिंग। तो अभी मैं आपको इस वीडियो में जो कि काफ़ी लंबी हो रही है, इसमें एक असेंबली दिखा देता हूँ कि कैसे मैंने इसे असेंबल किया, और उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि इसकी आ, हम टेस्टिंग और परफॉर्मेंस चेक करेंगे। तो जल्दी से हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि एक सिंपल सा सेटअप है जिस पे मैंने एक वोल्ट मीटर लगा दिया है ताकि हम इसे मॉनिटर कर पाएँ कि इस वक्त इसके क्या वोल्ट चल रहे हैं। तो उससे ज़्यादा ही अच्छा अंदाज़ा हो जाएगा हमारे इसको, इसके बैकअप का कि क्या बैकअप दे रही है हमें। तो अब ज़रा बैटरी पैक को समेट लेते हैं। इसमें मैंने बीएमएस बिल्कुल फिट कर दिया है, थोड़ी सी कैप्टन टेप और गैस्केट पेपर भी लगा दिया है प्रोटेक्शन के लिए। बड़ा ही क्लीन काम हो गया है। अब बैटरी पैक तकरीबन सेफ़ है आप कह सकते हो। तो जहाँ जहाँ ज़रूरत थी वहाँ पे प्रोटेक्शन लगा दी। अब हमें इसका आउटपुट लेना है, अब इसके आउटपुट को हमें यूज़ करना है। तो ये अब छोटा सा सेटअप है, जैसे आप देख सकते हो। यहाँ पे मैंने बटन भी लगा दिया इस केसिंग में और साथ एक इंडिकेशन भी, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पे बैटरी पैक बिल्कुल सेफ़ है और फ़ैन तो बहुत लाजमी है क्योंकि ये हीट प्रोड्यूस करेगा, तो इसमें जगह इतनी नहीं थी तो मैंने आउटसाइड में ही फ़ैन लगा दिया और उससे बहुत हद तक काम हो गया मेरा। तो आप जैसे वीडियो में देख सकते हैं कि फ़ैन वाला सेटअप तो बहुत अच्छा हो गया। यहाँ पे मैंने पीडी चार्जर को, जो पीडी ट्रिगर बोर्ड है, उसे बिल्कुल अच्छी तरीके से ग्लू तो नहीं कह सकते, लेकिन फॉर टेस्टिंग पर्पज़ अभी क्योंकि फुल असेंबली नहीं की, सिर्फ अभी हल्की फुल्की असेंबली कर रहे हैं, तो उसमें मैंने इसे फ़िट कर दिया है। और अभी हम इसको फिट कर देंगे केसिंग के अंदर ताकि कुछ हम देख सकेंगे कि क्या क्या ज़रूरत हो सकती है, कुछ फिटिंग में मसला तो नहीं हो रहा। तो यहाँ पे बटन भी आप देख सकते हो, जैसे मैं बटन ऑन करता हूँ तो यहाँ पे हमारा सब ऑन हो जाता है इंडिकेशन, और साथ ही फ़ैन भी ऑन हो जाता है। तो ऐसे ही इसे वर्क करना पड़ेगा जिसकी वजह से हम इससे आउटपुट ले सकेंगे। हमें इस मॉड्यूल को फिट करना है उसकी केसिंग के बाहर जो फ्रंट वाला साइड है वो थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, उसके लिए हमें थोड़ी सी कटिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम ग्राइंडर टूल या फिर फॉइल्स इस्तेमाल करके एक अच्छी सी स्पेसिंग बना सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से जैसे चाहो, इवन फ्रंट पे एक्रेलिक भी लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हो। तो कटिंग करने के बाद इसके कुछ आपके सामने ऐसे रिजल्ट्स होंगे। तो कटिंग करने के बाद एक तो कटिंग कर ली, अब इस पर थोड़ा सा फॉइलिंग कर लेते हैं, और ये ज़रूरी है, फॉइल करोगे तो ही ज़्यादा नीटनेस आएगी। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने बिल्कुल इसे फिट कर दिया और साथ थोड़ी सी इपॉक्सी लगा दी है, इससे तो और ही ज़्यादा मजबूत हो गया है। इपॉक्सी लगाना मत भूलना क्योंकि यहाँ स्क्रू लगाने की कोई जगह नहीं, अगर स्क्रू की जगह हो तो लगा देना। तो फाइनली हमारी जो इतनी मेहनत है वो कामयाब हो चुकी है और काफ़ी हद तक मैंने इसे असेंबल कर दिया है। तो क्योंकि फिट नहीं आ रहा था, थोड़े से मुझे स्टैंड ऑफ्स लगाने पड़े, उस स्टैंड ऑफ के बाद फिटिंग अच्छी होगी, पूरी होगी मेरी। तो आप अगर आपके पास केस सही है तो स्टैंड ऑफ की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसकी जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें आपको दिखाएंगे कि कैसे मैंने इसको टेस्ट किया और कितना लोड डाला इस पर। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया हुआ, बेल आइकन दबा दें नोटिफिकेशन के लिए। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जिसमें दिखाया जाएगा कि कैसे वर्क कर रहा है। तो स्टे ट्यून, बाय बाय।